हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे दो शेयर्स के बारे में, एक है adani wilmar और दूसरा है टाटा पावर। दोनों ही स्टॉक के बारे में बहुत बड़ी-बड़ी अपडेट्स और बहुत बड़े टारगेट्स निकल के आ रहे हैं। तो अगर आपके पास इनमें से कोई भी स्टॉक है तो आपके लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है ये वीडियो, और अगर आप इसमें प्लानिंग भी कर रहे हो बाइंग के लिए तो भी काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के थ्रू मिल जाएगी। तो वीडियो को अगर आप पूरा ज़रूर देखोगे तो डेफिनेटली आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर लीजिएगा, सो that आपको टाइमली अपडेट्स मिलती रहे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले यहाँ पे बात करने वाले हैं adani wilmar के बारे में। adani wilmar में अगर आप देखोगे कल का सिनेरियो यानी कि फर्स्ट अप्रैल का सिनेरियो, तो पाँच परसेंट का अपर सर्किट आपको इस पर्टिकुलर स्टॉक में लगते हुए देखने को मिला था और 542 के आसपास आपको इसकी क्लोजिंग देखने को मिली थी। हाल फिलहाल में इसका आईपीओ भी आया था। डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो कंपनी ओवरऑल काफ़ी ज़्यादा सही नज़र आती है, जो कि मैं आपको कुछ फंडामेंटल्स इसके आगे इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ। लेकिन वहीं अगर हम बात करें पिछले छः महीने के इसके रिटर्न्स के बारे में, तो एक सौ दो परसेंट के रिटर्न्स ये ऑलरेडी दे चुका है। यानी कि 542 पर आपको इसकी क्लोजिंग जो देखने को मिली है उसमें पिछले छः महीने में एक सौ दो परसेंट के रिटर्न्स इस पर्टिकुलर स्टॉक ने बना के दिए हैं। और पिछले पाँच दिन में ही इसने सत्ताईस परसेंट के रिटर्न बना दिए हैं, यानी कि केवल पाँच दिन के अंदर अंदर सत्ताईस परसेंट के रिटर्न है। तो अगर आप एक दिन का एवरेज भी निकालोगे तो पाँच परसेंट से ज़्यादा निकल के आता है। थोड़े बहुत अगर हम इसके जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उस पर नज़र डालें तो डेफिनेटली आप यहाँ पे देख पाओगे कि जो प्रमोटर्स हैं उनकी होल्डिंग्स बहुत ज़्यादा है, करीबन 87.94 यानी कि करीबन 88% के आसपास की होल्डिंग्स आपको प्रमोटर्स की देखने को मिल रही है। म्यूचुअल फंड्स की होल्डिंग इतनी ज़्यादा अभी नहीं नज़र आती है, यानी कि केवल 0.72% है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस यानी कि डी I Is ने भी 0.37% की ही होल्डिंग बनाई है। एफ I Is की होल्डिंग काफ़ी ज़्यादा डिसेंट नज़र आती है, करीबन तीन परसेंट के आसपास यानी टू पॉइंट एट नाइन के परसेंट के आसपास आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है। और धीरे-धीरे करके अब इसमें रिटेलर्स भी एंट्री लेना स्टार्ट कर रहे हैं, करीबन आठ परसेंट के आसपास इनकी होल्डिंग्स देखने को मिल रही है। तो डेफिनेटली अगर आप देखोगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी ज़्यादा सही नज़र आता है, क्योंकि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है वो पूरी की पूरी आपको अनप्लेज्ड नज़र आती है, जो कि सबसे अच्छी बात है। तो डेफिनेटली मैंने आपको यहाँ से शेयर होल्डिंग पैटर्न दिखाया। अब इसका हम फाइनेंशियल ट्रेंड देखें जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नज़र आता है, तो कंपनी का रेवेन्यू कॉन्टिन्यूसली यानी कि कंसिस्टेंसी आपको डेफिनेटली देखने को मिल रही है, और जो कि छब्बीस करोड़ के आसपास के नज़र आता था दो हज़ार अट्ठारह में, वो रेवेन्यू आज आपको सत्ताईस करोड़ से भी ज़्यादा देखने को मिल रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी बात है कि कंपनी ग्रो कर रही है लेकिन कंसिस्टेंटली कर रही है, जो कि सबसे अच्छी बात निकल के आती है। प्लस कंपनी कॉन्स्टेंटली आपको यहाँ पे प्रॉफिटेबिलिटी भी दिखा रही है, लेकिन दो हज़ार बीस से 2021 तक बहुत बड़ा मार्जिन से ग्रो करी है। वो भी सबसे अच्छी बात निकल के आती है कि पिछले एक साल के अंदर अंदर बहुत अच्छे खासे इसने परफॉर्मेंस दिखाया है। तो ये होगी कुछ मैंने आपको फंडामेंटल्स दिखाए या फिर पूरा सिनेरियो मैंने आपको यहाँ पे समझाया। अब हम यहाँ पे बात करते हैं कि आगे इसका क्या सिनेरियो बनने वाला है। तो यहाँ पे आप देखो आगे कैसी रहेगी adani wilmar की चाल। मारवाड़ी फाइनेंशियल सर्विसेज में इक्विटी रिसर्च के प्रमुख बीपी जय ठक्कर ने कहा है कि दुनिया भर में कमोडिटी की कीमत में उच्च वृद्धि के कारण adani wilmar के शेयर की कीमत कुछ दिनों के लिए अच्छी तरीके से ऊपर की ओर है, खासकर पाम तेल की कीमत की वजह से। इन वस्तुओं की कीमतों कुछ और समय के लिए ऊंचे स्तर पर रहने की उम्मीद है, इसलिए यह स्टॉक और जंप करेगा। यानी कि अगर आप देखोगे तो कमोडिटी की कीमत जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, काफ़ी ज़्यादा ग्रो कर रही है, क्योंकि इसके पीछे के भी कुछ रीजंस आपको ऑलरेडी पता ही हैं। साथ ही अगर आप यहाँ पे पाम ऑयल की प्राइसेस भी देखोगे वो कंसिस्टेंटली आपको ग्रो करते हुए नजर आ रही है, जिसकी वजह से भी अगर आप देखो तो डेफिनेटली जो इनका मेजर पोर्शन ही है वो आपको फॉर्च्यून ऑयल ये सारी चीज़ों के सेगमेंट में आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ से अभी और ज़्यादा चांसेस हैं कि ये जो कंपनी का शेयर प्राइस है वो आगे जाके और ज़्यादा दिखा सकता है ग्रोथ। साथ ही अगर हम यहाँ देखें आई बी बी एम ने के मेकर्स सिक्योरिटीज़ के निदेशक अनुज गौर ने कहा, भारत में जहां जनसंख्या लगातार बढ़ रही है और शहरी संस्कृति तीव्र गति से बढ़ रही है, वहीं तैयार खाद्य पदार्थों की मांग में भारी वृद्धि होने की उम्मीद है। यह संभावित कारण हो सकता है कि Adani Wilmar share price hitting circuit की ओर लगातार बढ़ रहा है। यानी कि अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली ये भी एक मेजर रीज़न निकल के आ सकता है। अब यहाँ पे अगर आप देखो तो डेफिनेटली इस पर्टिकुलर स्टॉक का जो टारगेट है वो हाल फिलहाल में तो बहुत ज़्यादा नज़र आता है। मेरे ख्याल से अदानी के शेयर्स में आप पोजीशन बना सकते हो, क्योंकि इसमें अगर आप और भी इसके शेयर प्राइसेस देखोगे, स्टॉक्स देखोगे, जैसे कि अदानी पावर, अदानी गैस, इनमें भी अच्छे खासे रिटर्न है और बहुत ज़्यादा रिटर्न है कंपैरेटिवली दूसरे स्टॉक से। तो डेफिनेटली आप इसमें पोजीशन बना सकते हो, लेकिन अपनी रिसर्च जरूर करें और अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से भी जरूर डिस्कस करें किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं टाटा पावर के बारे में। टाटा पावर में अगर आप देखोगे कल के दिन एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिला, करीबन तीन परसेंट का अपसाइड मूवमेंट, 245 पर आपको इसकी क्लोजिंग थी, 237 के आसपास ओपन हुआ था, 246 का इसने हाई बनाया, 237 की आपकी इसकी जो क्लोजिंग है वो लो देखने को मिली थी और जो क्लोजिंग है वो 245 पर आपको इसकी देखने को मिली थी। अगर हम यहाँ पे इसका भी सिनेरियो देखें, मैं डायरेक्टली जो वॉल्यूम है, वॉल्यूम बहुत ज़्यादा आया है, यानी कि अगर आप देखो दो तीन दिन से आपको कॉन्स्टेंटली अच्छा खासा इसमें वॉल्यूम देखने को मिल रहा है। अब हम डायरेक्टली यहाँ पे बात कर लेते हैं कि क्या-क्या सिनेरियो बनते हुए नजर आया। यहाँ पे आप देखो जो आपको संजीव भसीन जी नज़र आते हैं, उन्होंने रिकमेंड किया है कि आप टाटा पावर में इस टाइम पे बाइंग कर सकते हो। उन्होंने बोला है कि कंपनी की जो अपॉर्चुनिटी है वो काफ़ी ज़्यादा हायर साइड पर है और जो इलेक्ट्रिक व्हीकल में आपको देखने को मिल रहा है सिनेरियो वो भी काफ़ी ज़्यादा पॉजिटिव सिनेरियो क्रिएट करते हुए नजर आ रहे हैं। उन्होंने बोला है कि जो 242 के आसपास आप इसमें पोजीशन बना सकते हो, टारगेट प्राइस 265 से 260 का है, यानी कि शॉर्ट टर्म के इन्होंने टारगेट बताए हैं और 233 का आप यहाँ पे स्टॉप लॉस लेके चल सकते हो, सो that आपका अगर इन केस कुछ वर्स्ट केस सिनेरियो बन जाए तो वहाँ पे आपका जो लॉस है वो माइटिगेट हो जाए। तो डेफिनेटली इनकी तरफ से मैंने आपको बताया। अब यहाँ पे हम बात करें कुछ अपडेट्स के बारे में तो आप यहाँ पे देख पाओगे कि एनसीएलटी ने सीजीपीएल और टाटा पावर का अमलगमेशन को अप्रूव कर दिया है। बड़ी खबर, बड़ी अपडेट, जिसकी वजह से अब आप यहाँ पे देखोगे तो डेफिनेटली चांसेस नज़र आते हैं कि टाटा पावर में आपको आने वाले टाइम में बहुत अच्छे खासे मूवमेंट देखने को मिल जाए। बाकी एक और मैं आपको अपडेट दिखाऊं तो यहाँ पे आप देख पा रहे होगे टाटा पावर और Adani set to pass on high fuel cost to Mumbai consumers. As far as the coal is concerned, majority of it is tied on the long-term contract with the Indonesia, which is linked to the coal local index. यानी कि अगर आप देखोगे तो डेफिनेटली टाटा पावर और अदानी, एक बारी मैंने आपको पहले भी बताया हुआ था कि इनका जो डायरेक्टली कॉन्ट्रैक्ट है वो इंडोनेशियन कंपनी के साथ है, जिसकी वजह से अब इस पर्टिकुलर सिनेरियो में सबसे ज़्यादा फ़ायदा आपको देखने को मिल रहा है इन दोनों कंपनी को। तो डेफिनेटली यहाँ से मैंने हमेशा ही बताया कि जब पावर सेक्टर ग्रो कर रहा है तो डेफिनेटली आपको भी इसमें थोड़ा बहुत एलोकेशन करके रखना चाहिए, सो that जब ये पर्टिकुलर स्टॉक आपको ग्रो करे तो आपको भी अच्छे खासे रिटर्न मिलने चाहिए। तो मैंने आपको दोनों स्टॉक के बारे में सिनेरियो पूरे बता दिए। अपनी रिसर्च जरूर करें किसी भी स्टॉक में निवेश करने से पहले, या फिर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से जरूर डिस्कस करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।